आपको सेना का एर्ट्राफ्ट विमान हुआ क्रैश ये स्वक्त की बड़ी खबार उड़ते वक्त ही विमान में आग लग गई ये बड़ी खबर आ रही है ये जलते हुए गिरा विमान हादसा ये हुआ है पाइलेट तमें दो लोगों ने कूत कर अपनी जान बचा ही है घनी गिरा है खेत में ब्रिज किशोर शर्मा समवाता मारसा तागरा से जुड़ गे हैं जाजनकारी के साथ अब ब्रिज किशोर अब क्या हुआ था कैसे आग लगी फिलाल जो अभी क्या ताज़ा अपडेट आपके वास मिल पा रही है आगरा में ये बड़ा हासा है कि बेमान जो है एक खेत मर जाकर गिरा है और उसमें आग लग गई थी हलागी पाइलेट और उसके सहयोगी जान बच गई है क्योंकि वो पहरा सूट के सहारे से तो क्लियोमिटर दूर जागे गरें अभी कोई शुरुआती तोर पर जानकारी की टेकनिकल फॉल्ट की वज़े से हाथसा हुआ या कोई अलापरवा ही हुई थी या चेकिंग ठीक से नहीं हुई थी उड़ान से पहले अभी कोई जानकारी फिलास शुह के सूतरों के तरफ से मिल पारी है क्या बिमान में सिर्फ पाइलेट और एक सेयोग की हास्था था अब भी जेना के अधिकारी एकोस के अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं पूरे मामले की चांस कर रहे हैं कि कहां से कोई टेक्निकल खराबी थी या बिमान ने उड़ान बरने के बाद कोई गल्सी हुई जिसकी लगातार अधिकारी मौनिटरिंग और चांस कर रहे हैं सभी बिंदूओं पर अधिकारी चांस में लगे हुए हैं और जो बिमान खराब्से के जो कारण हैं उनको तलाजने का प्यास कर रहे हैं चलिए बहुत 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 शुक्रिया बिश्किशोर इस समाम जानकारी के लिए सेना का एरक्राफ विमान क्रैश हुआ है उड़ते वक्त ही बताया जा रहा है विमान में आग लगाई थी सेना के तरफ से अभी कोई पश्टी करण नहीं आया है तस्वीर हम आपको दिख साथी दो लोग थे उन्होंने कूद कर जान अपनी बचाई है पालिट से में दो लोगोंने कूद कर जान बचाई है और यह हादसा हुआ है अब इस पिलाल यह जान परताल यहां पर की जाएगी कि आखिर क्या कोई टेकनिकल फॉल्ट था या कोई लापरवाही थी क्या जागिरा आपको तस्विर हम दिखा रहे हैं आप देख सकते हैं कागरॉल के गाओं सिनोगा में यह हादसा हुआ है सोनीगा में हादसा हुआ है सेनक का एक्राफ्ट विमान क्रैश हुआ है आगरा से इस वक्त की बड़ी खाबार उरते वक्त विमान में यह आग लग गई खेत में जलते हुए गिरा यह विमान गनीमत रही कि जो पाइलेट समेत दो लोग थे उन्होंने कूट कर अपनी जान बचाई तो कोई कैश्विल्टी नहीं हुई है कागरॉल के गाओं सोनीगा में यह जो एरक्राफ्ट है वो जलकर इस खेत में ज़ा गिरा है तो फिलाल यह तस्विर हम आपको दिखा रहे हैं